इस तरह की सीरीज बेस भी प्रॉब्लम कई बार आती हैं और एक्दम से देखके कन्फिज होता है कि आरे इसमें क्या करना है वान माइनस वन बाइट वन इंटो थ्री एट इंटो सिक्स्टी तो कई बार क्लेक नहीं होता क्योंकि ना तो यह एक्सपोनिशन सीरीज है ना लॉ जब भी इससे डिटेट पॉलम आए तो सबसे पहले ध्यान रखेगा कि आप कंपैर करेंज़ेगा तो next term हो गया nx, यानि nx की value हो गई, आपको दो अनों हो गया, nx की value हो गई, minus 1 by 8, similarly, इस x square को भी आप थोड़ा time save करना, तो ऐसा लेकिए nx, nx minus x upon 2, ये हो गया, 1 into 3 upon 8 into 60, आप इसको solve करिए, nx की value है, minus 1 by 8 रग दीजिए, ये 2 से cancel किया 8, यहाँ पर रखा, minus 1 by 8, minus 1 by 8, minus x equal to 3 upon 8 into 8, एक ये 8 भी cancel, ये minus complete, इसके साथ multiply हो गया, तो plus हो गया, तो 1 by 8, plus x equal to 3 by 8, यानि x equal to 3 by 8, minus 1 by 8, तो 2 by 8 मतलब 1 by 4, x की value यहाँ put कर दे, रहना जाएगा, 1 by 4 equal to minus 1 by 8, तो n equal to minus 1 by 2, अब n और x की ये value को, यदि हम इस portion में put कर दे, तो देखे क्या होगा, 1, 1 plus 1 by 4, 2 the power minus 1 by 2, यानि 5 by 4 की power minus 1 by 2, हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि 4 by 5 की power 1 by 2, यानि 2 by root 5, यानि ये series का summation हुआ, 2 by root 5, तो जब series से related question आए, तो आपको simple साथ concept याद रखना है, कि पहला term 1 होना चाहिए, next term का compare आप nx से करिये, और उसके next term का compare nx into nx minus x upon factorial 2 से करिये, n और x की value find out करिये, और इसमें put कर दे, तो आप easily submission of series के questions को solve कर सकते हैं.